हेलो भाई नमस्कार, कैसे हो सभी? I hope कि अच्छे होंगे। आपका दोस्त आपका भाई मनदीप गोदारा आप सभी का स्वागत करता हूं ईवीएस के एक बेहतरीन सेशन में। तो आज के इस सेशन के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं the green house effect. Hindi में इसको बोलते हैं प्यारे बच्चों हरित गृह प्रभाव। हिंदी में इसे हम कहते हैं हरित गृह प्रभाव। क्या होता है ये ग्रीन हाउस इफेक्ट, कैसे होता है, किसकी वजह से होता है और क्या इसके नुकसान है, क्या इसके फायदे हैं, इन सभी चीजों के बारे में बात करेंगे प्यारे बच्चों। ठीक है, सबसे पहले द ग्रीन हाउस इफेक्ट, आपको ये जो दिख रहा है, ये दिख रही है आपको धरती माता, ये दिख रहा है आपको सूर्य भगवान। तो सूरज से प्यारे बच्चों अपनी कुछ किरणें आती हैं, सूरज से कुछ किरणें आती हैं, ठीक है। लिखो, लिखा हुआ है देखो, some sunlights that hits, some sunlight that hits earth is reflect back into the space while the rest become heat. ये कह रहा है भाई, मैं इस बार इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके बताता हूं आपको। ये कह रहा है कुछ सन, सूरज से कुछ किरणें आती हैं, सूरज से कुछ सनलाइट आती है, ठीक है, सनलाइट आती है जो अपनी अर्थ के ऊपर गिरती है। अर्थ के ऊपर गिरने के बाद कुछ लाइटें रिफ्लेक्ट हो जाती है, यानी कि सनलाइट जो होती है वो टकराने के बाद वापस रिफ्लेक्ट हो जाती है, यानी कि सूरज की जो रोशनी होती है, सूर्य का जो प्रकाश है वो वापस क्या हो जाता है, रिफ्लेक्ट हो जाता है। किसको छोड़ के बच्चों, ये हीट, हीट यानी कि उष्मा, उष्मा हमारी धरती के एनवायरनमेंट में रह जाती है, हीट हमारे एनवायरनमेंट में रह जाती है, और बाकी सारी चीजें जो है वो हीट को छोड़ के बाकी जो सनलाइट है वो क्या हो जाती है भाई, रिफ्लेक्ट हो जाती है, यानी कि परावर्तित हो जाती है। ठीक है, यहां पर क्या लिखा हुआ है, green house gases absorb and reflect heat radiated by earth and preventing it from escaping into space. ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है अब ऐसा क्यों हो रहा है साहब, हीट, अब देखो सूरज से सारी चीजें आती है, मैं एक बार आपको दिखाना चाहूंगा कि सूरज से क्या क्या आता है। ठीक है, तो देखो सूरज से हमारी क्या चीज आती है, देखो सूरज से हमारी एक तो आती है विजिबल लाइट, क्या आती है, विजिबल लाइट। विजिबल लाइट यानी कि जो प्रकाश होता है हमारा वो आता है सूरज से। एक तो क्या आता है अपना प्रकाश आता है। दूसरी प्यारे बच्चों सूरज से आती है इंफ्रारेड वेव, क्या आती है, इंफ्रारेड वेव, इसको हिंदी में बोलते हैं भाई अवरक्त तरंगे। क्या आती है सूरज से हमारी, अवरक्त तरंगे आती है। ठीक है, इंफ्रारेड वेव, अवरक्त तरंगे आती है। अब आपको पता है जो प्रकाश आता है ना, जो विजिबल लाइट होती है, ये तो हमारे लिए चीजों को देखने में मदद करती है। जिस तरह हम लोगों को कोई भी चीज दिखाई देती है वो किसकी वजह से दिखाई देती है, तो वो इनविजिबल लाइट्स की वजह से दिखाई देती है, जो कि सात रंग की होती है, विबग्योर आप लोगों ने पढ़ा हुआ है।
लेकिन आपने देखा होगा कि जब सूरज से अपने पास लाइट आती है तो उस समय सूरज में लाइट के साथ साथ अपने पास हीट भी आती है, अपने पास उष्मा भी आती है। वो उष्मा कहाँ से आती है, वो हीट कहाँ से आती है प्यारे बच्चों? वो इन इंफ्रारेड वेव की वजह से आती है। जो अवरक्त तरंगे है ना, ये हीट प्रोड्यूस करती है। क्या प्रोड्यूस करती है बच्चों? हीट प्रोड्यूस करती है। हिंदी में हम इसे लिखेंगे कि भाई ये क्या करती है, उष्मा उत्पादन करती है। क्या करती है? उष्मा उत्पादन करती है। इनका हम यूज भी करते हैं। कहां पर यूज करते हैं? तो इनका भाई रिमोट कंट्रोल के अंदर यूज करते हैं। खैर वो अलग बात है, ठीक है। तो ये क्या करती है, ये उष्मा उत्पादन करती है। मेन बात ये क्या है, हीट प्रोड्यूस करती है। अब होता क्या है, जैसे ही जैसे ही यहां पर जो हमने इस डायग्राम में हम लोगों ने जो देखा वो क्या था पहले वाले स्लाइड में, ये कह रहा है कि सूरज से सनलाइट जैसे ही पृथ्वी के ऊपर आके स्ट्राइक करती है, टकराती है, टकराने के बाद मेरे भाई ये वापस अपने एनवायरनमेंट में चली जाती है। लेकिन, लेकिन जो हीट है, उष्मा जो है, वो यहीं पर हमारे एनवायरनमेंट में रह जाती है। कौन? हीट एनवायरनमेंट में रह जाती है, जो कि किसके द्वारा प्रोड्यूस की गई थी, किसके द्वारा उत्पन्न की गई थी? तो आप कह दोगे इंफ्रारेड वेव के द्वारा, और हिंदी में आप कह दोगे अवरक्त तरंगों के द्वारा, जो क्या की गई थी, उत्पन्न की गई थी, अवरक्त तरंगों के द्वारा। अब ये चीजें जो होती है ना भाई, ये जो चीज होती है कि सर ये हीट यहां पर रही क्यों, तो हमारे एनवायरनमेंट के अंदर भाई साहब कुछ ग्रीन हाउस गैस होती है, कुछ क्या होती है, ग्रीन हाउस गैसेस होती है हमारे एनवायरनमेंट के अंदर। इनको हम बोलते हैं हरित ग्रह गैसेस। क्या बोलते हैं इनको? इनको हम बोलते हैं हरित ग्रह गैसेस होती है। तो हमारे एनवायरनमेंट के अंदर कुछ हरित ग्रह गैसें होती है जो क्या कर लेती है, इसको एब्जॉर्ब कर लेती है, इसको अपने अंदर अवशोषित कर लेती है। किसको? हीट को। कौन सी हीट को? Reflect heat radiated by the earth, जो धरती से टकरा के वापस जो जा रही है ना, ये देखो ये आ रहा है, मान लो सनलाइट तो चली गई, लेकिन जो हीट है वो वापस से क्या आ गई बच्चों, वापस से यहीं पर हमारे एनवायरनमेंट के अंदर ही घूम रही है, है ना। और ये क्या कर देती है, इसको स्पेस में नहीं जाने देती, इसको वापस अपने एनवायरनमेंट में ही रख लेती है। समझ रहे हो? अब अच्छा जी ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई क्या कि सर सूरज से जो लाइट आती है ना उसके अंदर दो चीजें होती है, एक तो लाइट होती है, एक तो इसके अंदर होता है प्रकाश जो कि टकराकर धरती से वापस चला जाता है। दूसरी होती है इसके अंदर अवरक्त तरंगे जो कि जब टकरा के वापस जा रही होती है तो हमारा जो एनवायरनमेंट है वो उसको वहीं पे रोक लेता है। कौन रोक लेता है? हमारे एनवायरनमेंट में पाई जाने वाली हरित ग्रह गैसें। और इसी चीज को बोलते हैं बच्चों हरित ग्रह प्रभाव, इसी चीज को बोलते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। अच्छा सर जी, अब सर क्या इसके कोई फायदे हैं? क्या इस हरित ग्रह प्रभाव के कोई फायदे हैं? बिल्कुल भाई, हमारी अर्थ के ऊपर जो भी जीवन संभव है हमारी अर्थ के ऊपर, जो भी लाइफ संभव है, वो जो लाइफ है वो किसकी वजह से भाई? हमारे यहाँ पर धरती के ऊपर जो जीवन संभव है वो जीवन किसकी वजह से संभव है? वो इन्हीं की वजह से संभव है साहब। क्यों? अगर सारी हीट वापस चली जाएगी ना साहब, सारी हीट अगर वापस चली गई तो हमारी अर्थ का टेम्परेचर बहुत कम हो जाएगा, अर्थ का तापमान जो है वो बहुत कम हो जाएगा और माइनस में टेम्परेचर चला जाएगा। और जब माइनस में टेम्परेचर चला जाएगा भाई, तो यहाँ पर जीवन को जो है, जो यहाँ पर जो लाइफ है, यहाँ पर जो जीवन है भाई, उस जीवन को क्या हो जाएगा? खतरा हो जाएगा सब। जितने भी पानी है, जितने समुद्र है, सब जम जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर लाइफ पॉसिबल ही नहीं हो पाएगी। तो जीवन संभव है तो किसकी वजह से भाई साहब? ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से, हरित ग्रह प्रभाव की वजह से। समझ में आई बात? क्योंकि हरित ग्रह प्रभाव जो है ये हमारे अर्थ का, हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर मेंटेन करके रखता है। क्या मेंटेन करके रखता है? ये हमारी पृथ्वी का तापमान नियंत्रित रखता है। क्या रखता है? तापमान को नियंत्रित करके रखता है। ये हमारे टेम्परेचर को क्या करके रखता है बच्चों? कंट्रोल करता है, ठीक है, ताकि हमारा एक संतुलन बना रहे, एक बैलेंस बना रहे, और उसी की वजह से धरती के ऊपर जीवन संभव हो पाया है। कोई ऐसा घर है जिसके ऊपर अगर ग्रीन हाउस गैसेस नहीं है तो वहाँ पर जीवन कतई संभव नहीं हो पाएगा। जीवन संभव हो पाने का मतलब ही होता है कि जीवन के लिए एक सूटेबल कंडीशन होना, और वो जो सूटेबल कंडीशन है वो हमें देता है एक टेम्परेचर, ठीक है। आप लोगों ने बायोडाइवर्सिटी में पढ़ा होगा, अगर कहीं टेम्परेचर ठीक ठाक रहता है, ये नहीं कि बहुत ही ज्यादा गर्मी हो जाए सर, फिर भी नहीं जा पाएगा। और जब बहुत, जिस तरह अपना एक ग्रह होता है जो दूसरा नंबर पे शुक्र ग्रह, शुक्र ग्रह के वायुमंडल में ना, शुक्र ग्रह के वायुमंडल में 95% कार्बन डाइऑक्साइड है, जिसकी वजह से ना वहाँ पर इतना ज्यादा टेम्परेचर है, इतना ज्यादा टेम्परेचर है कि वहाँ भी लाइफ संभव नहीं है। अब ऐसा नहीं होता सर, बैलेंस होना चाहिए, बैलेंस होना चाहिए। बायोडाइवर्सिटी में यही बताया था मैंने आपको, क्या बायोडाइवर्सिटी वाले चैप्टर में जाके देखोगे कि जहाँ पर टेम्परेचर ठीक ठाक होता है वहीं पर जीवन संभव होता है, वहीं पर प्रजनन दर भी अच्छी रहती है, रिप्रोडक्शन रेट भी अच्छी होती है। सारे बायोडाइवर्सिटी के हॉटस्पॉट जो है वो हमारे ट्रॉपिकल जोन में ही है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में ही है। इसका कारण है कि वहाँ का टेम्परेचर एक ठीक ठाक रहता है किसी भी जीव के लिए जिंदा रहने के लिए और रिप्रोडक्शन करने के लिए, प्रजनन करने के लिए। तो इसीलिए ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है ये हमारे लिए बहुत रिस्पॉन्सिव, बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारे धरती के ऊपर जीवन इसी के कारण संभव है। चलो बच्चों बहुत बढ़िया। अब आगे बात आती है सर ये ऐसी कौन-कौन सी गैसें हैं जो ऐसा काम करती है। चलो बच्चों, ये हमारे पास कुछ गैसें लिखी हुई है मैंने, इनको आपको नोट करना है। कौन कौन सी गैसें है सर? तो सबसे पहले है जलवाष्प, इसको बोलते हैं वाटर वेपर्स, कि हमारे वायुमंडल के अंदर, हमारे वायुमंडल के अंदर बहुत सारे क्या है बच्चों, जलवाष्प है, जो कि इन इंफ्रारेड वेव को, इन अवरक्त तरंगों को अपने वायुमंडल में ही मेंटेन करने का काम करता है। ठीक है, आपको पता है जब भी पेड़ पौधे या समुद्र यहीं से क्या होता है, पानी वाष्प बन के ऊपर उठ जाता है, पानी वेपर बन के ऊपर उठ जाता है। तो हमारे वायुमंडल के अंदर बहुत अधिक मात्रा में क्या है प्यारे बच्चों, वाटर वेपर है, जलवाष्प है, जो कि ये काम करता है। वही बात करें भाई साहब कि ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है सबसे अधिक कौन सी गैस की वजह से होता है। ऐसा नहीं है कि सर सारी गैसें बराबर ही सर किसी को मिल जाए सारी रोक देगी, नहीं, कुछ रोकती है, कुछ थोड़ा रोकती है, कुछ ज्यादा रोकती है। वही बात करें अगर आपसे पूछा जाए कि भाई ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है, हरित ग्रह प्रभाव जो है, ग्रीन हाउस इफेक्ट, या हिंदी में बात करें प्यारे बच्चों हरित ग्रह प्रभाव, तो सबसे ज्यादा जो होता है वो किस गैस की वजह से होता है? तो सबसे ज्यादा जो होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस की वजह से होता है। हरित ग्रह प्रभाव जो होता है सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड गैस की वजह से होता है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है हमारे एनवायरनमेंट में पैंसठ परसेंट से अधिक, अभी तो बहुत ज्यादा हो गया इसका परसेंटेज, मतलब कार्बन का ही परसेंटेज ज्यादा हो गया है तो ये बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबल हो गई है। अदरवाइज बच्चों पैंसठ से सत्तर परसेंट, अभी तो पिचहत्तर तक भी पहुंच गया होगा, इतना ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए अकेला कार्बन डाइऑक्साइड रिस्पॉन्सिबल होता है। तो सबसे ज्यादा जो ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है प्यारे बच्चों वो किसकी वजह से होता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस की वजह से होता है। कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा प्यारे बच्चों मीथेन गैस भी हमारे ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और मीथेन गैस के बारे में आपको पता ही होगा, धरती पर बनने वाली है भाई साहब पहली ऑर्गेनिक कंपाउंड है पृथ्वी पर बनने वाला। ठीक है, उसके बाद बच्चों नाइट्रस, मीथेन का फार्मूला आप सारे लोग जानते हैं सी एच फोर। इसके बाद बच्चों नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड क्या होता है? एन टू ओ, ये भी कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल है, इसको हास्य गैस के नाम से जानते हैं। ठीक है, मीथेन गैस को आप दलदल गैस, मार्स गैस, बहुत सारे नामों से जानते हैं। ओजोन, ओजोन जो लेयर है बच्चों ये भी कहीं ना कहीं ग्रीन हाउस इफेक्ट करने में हमारा हेल्प कर रही है। इसके अलावा बच्चों क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, हाइड्रो, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स, और प्यारे बच्चों S O two, S O two को हम बोलते हैं सल्फर डाइऑक्साइड। क्या बोलते हैं? Sulphur dioxide. तो कहीं ना कहीं मेरे बच्चों ये भी हमारे लिए क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड। कहीं ना कहीं ये भी हमारे लिए क्या है मेरे दोस्त, ये कहीं ना कहीं ये भी हमारे लिए रिस्पॉन्सिबल है ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए। तो ये इतनी सारी गैसेस है जो हमारे लिए ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब गुरुजी यहां से पर्सन कैसे बनेगा हमारे टेट एग्जाम में? तो पर्सन ये बनेगा मेरे भाई, आपको ऑप्शन दे देगा, चार ऑप्शन दे देगा, ऑप्शन ए दे देगा, ऑप्शन बी दे देगा, ऑप्शन सी दे देगा, ऑप्शन डी दे देगा। पहले में लिख देगा वो मीथेन, कह देगा निम्नलिखित में से बताओ कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। पहले में वो मीथेन लिख देगा, दूसरे में वो कार्बन डाइऑक्साइड लिख देगा, तीसरे में वो एस ओ टू लिख देगा और चौथे ऑप्शन में वो लिख देगा कार्बन मोनोऑक्साइड। तो आपसे पूछेगा कि बताओ निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। ऐसा ही सेम टू सेम पर्सन आता है और भाई साहब मोस्ट प्रोबेबली 99% चांस होते हैं वो इस सीओ ऑप्शन में देता ही देता है, क्योंकि बच्चे को लगता है कि कार्बन डाइऑक्साइड अगर इतनी ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है तो कहीं ना कहीं कार्बन मोनोऑक्साइड भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होगी, बट वो ही हम वहां पर हम लोग क्या हो जाते हैं, गलत हो जाते हैं, क्योंकि बच्चों कार्बन मोनोऑक्साइड जो गैस है ना, ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। अब ये कारण है सर, क्या कारण है सर? कार्बन डाइऑक्साइड है और कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है, इसके पीछे कोई तो रीजन होता होगा। ऑफ कोर्स मेरे भाई बिल्कुल रीजन होता है। देखो जितनी भी ग्रीन हाउस इफेक्ट, जितनी भी ग्रीन हाउस गैसेस होती है भाई, वो क्या होती है, आपने देखा होगा वो ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, ट्राई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, यानी कि उनके अंदर कम से कम, उनके अंदर मेरे भाई कम से कम तीन परमाणु पाए जाते हैं। उसके अंदर कम से कम कितने होते हैं? तीन परमाणु होते हैं। चाहे आप किसी को उठा के देख लेना, कम से कम जिस तरह वाटर वेपर है तो उसके अंदर एच टू ओ है, क्या है? एच टू ओ, उसके अंदर दो हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन है। सी एच फोर है, इसके अंदर क्या है बच्चों? इसके अंदर चार और एक पांच है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड है, इसके अंदर तीन है। तो कम से कम बच्चों, कम से कम क्या है ये? ट्राई एटॉमिक है, एटलीस्ट ट्राई एटॉमिक है, कम से कम तीन एटम है। तो इसकी वजह से क्या होता है बच्चों, जब, जब हमारी धरती से, जब हमारी धरती से लाइट वापस जा रही होती है, जब हमारी धरती से ये जो हीट वापस जा रही होती है, तो हमारे वायुमंडल में, वायु, वायुमंडल में जो गैसें होती है इनके अंदर होने लग जाता है मेरे भाई वाइब्रेशन। क्या होने लग जाता है? कंपन होने लग जाता है, जिसकी वजह से ये जो हीट है ये वापस इधर आ जाती है, वापस अपने एनवायरनमेंट में आ जाती है। तो ध्यान रखना, कभी भी जो डाई एटॉमिक गैस है, कभी भी प्यारे बच्चों जो डाई एटॉमिक गैस है, मतलब द्विपरमाणुक गैस, जिसके अंदर, जिसके अणु में दो परमाणु पाए जाते हैं, वो गैस कभी भी ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगी। दो परमाणु वाली गैस, जिस तरह ऑक्सीजन गैस है, ऑक्सीजन गैस में कितने हैं? दो परमाणु हैं, नहीं है। ओ थ्री ओजोन है, ओजोन के अंदर तीन परमाणु है, तो ओजोन है, ये है और ये ऑक्सीजन नहीं है। तो समझ गए, एक बात आपको ध्यान रखनी है, जहां कहीं भी दो परमाणु वाली गैस दिखे मतलब ये हमारे लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है बच्चों, हमारे लिए मतलब ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। समझ में आई बच्चों? बिल्कुल। अब होता क्या है, ये तो सर बहुत अच्छी बात है, आपने अच्छी बात बता दी, अच्छाई बता दी। अब किसी चीज की अच्छाई होती है तो साहब उसके साथ बुराइयां भी आती है। अब बुराई क्या आई इसके साथ? तो भाई देखो क्या हुआ, हम लोगों ने ना, हम लोगों ने लगातार क्या करना शुरू कर दिया, पेड़ पौधों की कटाई शुरू कर दी, है ना। हमने क्या कर दिया बच्चों, कंटिन्यूसली हम लोगों ने डिफॉरेस्टेशन करना शुरू कर दिया। हम लोगों ने क्या कर दिया बच्चों, हम लोगों ने पेड़ों की कटाई करनी शुरू कर दी। और आप लोगों को पता है साहब कि पेड़ पौधे जो होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस को क्या करते हैं प्यारे बच्चों, एब्जॉर्ब करते हैं। हमने क्या कर दिया, पेड़ पौधों की कटाई कर दी। और आप लोगों को पता है पेड़ पौधे के पास जो अभिक्रिया होती है प्रकाश संश्लेषण, आप इसको अच्छे तरीके से जानते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया के दौरान, प्रकाश संश्लेषण को बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के दौरान पेड़ पौधे जो है ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस को क्या करते हैं बच्चों, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को अवशोषित करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस को क्या करते हैं ये, ये अवशोषित करते हैं, अब्जॉर्ब करते हैं, है ना। क्या करते हैं इसको, ये इसको ये अवशोषित करते हैं प्यारे बच्चों, इसको अब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। चलो सही है। अब हुआ क्या, हमने पेड़ों की कटाई करनी शुरू कर दी भाई साहब, और जब पेड़ों की कटाई करनी शुरू कर दी तो भाई हमारे एनवायरमेंट में अब जिस तरह हम हैं या फिर हम मनुष्य सांस लेते हैं, जो भी अपने व्हीकल्स चलते हैं, जो भी हम कोयले का दहन करते हैं, या कोई भी ऐसी पदार्थ जिसके अंदर कार्बन पाया जाता है, अगर हम उसको जलाते हैं, ठीक है, कोई भी ऐसा पदार्थ जिसमें कार्बन पाया जाता है और प्यारे बच्चों अगर उसका दहन होता है ना, तो उसके दहन के समय उसमें से CO2 gas निकलती है। अब क्या हो रहा है, पेड़ों की हम लोगों ने कटाई करनी शुरू कर दी। अब जब पेड़ों, पेड़ों की कटाई करनी शुरू कर दी हम लोगों ने, तो उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद अपना कार्बन डाइऑक्साइड का अमाउंट जो है अपने एनवायरनमेंट में बढ़ता गया, क्योंकि हम लोगों ने क्या करना शुरू किया, हम लोगों ने कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पादन तो कम किया नहीं, इसका तो हमने उत्पादन भरपूर किया भाई साहब, इसको तो हम धड़ल्ले से पैदा कर रहे हैं, लेकिन इसको कंट्रोल करने वाला, इसको कंट्रोल करने वाले जो पेड़ पौधे थे जो कि इसका, अ, संतुलन बनाए हुए थे, उनको हम लोगों ने काटना शुरू कर दिया। अब हुआ क्या, इस रीजन से, इस रीजन से बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड का की मात्रा बढ़ गई, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ गई। और जब कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा इंक्रीज हो गई मेरे भाई, इसकी मात्रा अगर बढ़ गई तो क्या हुआ, ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ गया। अब ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ गया तो इसका मतलब क्या होगा, देखो अगर ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ जाता है, ठीक है, अगर ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ जाता है, यहां पर ग्रीन हाउस गैसों की संख्या अगर बढ़ जाती है, तो ज्यादा मात्रा में हीट को क्या करेगा वो, ज्यादा मात्रा में हीट को क्या करेगा, अब्जॉर्ब करेगा, अवशोषित करेगा, उष्मा को ज्यादा से ज्यादा क्या करेगा, अवशोषित करेगा। अब बच्चों ज्यादा से ज्यादा उष्मा को अवशोषित करेगा तो हमारा जो एटमॉस्फेयर है ना, हमारा जो, हमारा जो एटमॉस्फेयर है, हमारा जो वायुमंडल है प्यारे बच्चों, हमारा एटमॉस्फेयर का तापमान, एटमॉस्फेयर का जो तापमान है वो लगातार बढ़ता चला जाएगा। और इसी की वजह से बच्चों एक बड़ा संकट आएगा जिसको कि हम लोग कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। इसकी वजह से क्या होगा, एक बड़ा संकट आएगा और जिसको कि हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि हिंदी में जिसे कहा जाता है प्यारे बच्चों वैश्विक तापन। अब ये ग्लोबल वार्मिंग क्या है बच्चों, इसके बारे में भी बच्चों के मन में काफी सवाल होते हैं कि what is the global warming, ये वैश्विक तापन क्या है। वैश्विक तापन कुछ नहीं है बच्चों, ठीक है, वैश्विक तापमान नहीं है, तापन है, ठीक है, सॉरी। वैश्विक तापन क्या है, ग्लोबल वार्मिंग। वैश्विक तापन का मतलब क्या है कि हमारी अर्थ का, अब ग्रीन हाउस गैसें ज्यादा होने के कारण हमारी जो अर्थ है, हमारी पृथ्वी जो है, ठीक है, धरती माता जो है हमारी, तो पृथ्वी का जो टेम्परेचर है प्यारे बच्चों, पृथ्वी का जो तापमान है ये लगातार इंक्रीज हो रहा है। पृथ्वी का तापमान हर साल इंक्रीज हो रहा है, पृथ्वी का तापमान लगातार बढ़ रहा है। अब पृथ्वी का तापमान जब लगातार बढ़ रहा है बच्चों, ठीक है, लगातार क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। पृथ्वी का तापमान लगातार बढ़ रहा है, जिसके कारण, जिसके कारण हमारा क्या क्या गड़बड़ हो रहा है। देखो हमारे एनवायरनमेंट के अंदर जो पृथ्वी का तापमान लगातार बढ़ रहा है, इसी चीज को, इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं वैश्विक तापन। और ये किसकी वजह से हो रहा है? ये ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा बढ़ने के कारण हो रहा है। अब गुरुजी अगर ये हो गया, चलो ठीक है, अगर टेम्परेचर बढ़ने लग गया तो क्या होगा? भाई अति हर चीज की बुरी होती है, ठीक है। अब इसकी भी अगर अति होगी तो हमारे बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं। तो ये हमारे नुकसान है बच्चों, ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ने के ये हमारे क्या है, ये हमारे नुकसान है, ठीक है। ये हमें क्या हो रहा है, इससे नुकसान हो रहा है, ये हमारे इससे क्या हो रहा है बच्चों, इफेक्ट पड़ रहा है। क्या क्या हो रहा है देखो, अगर टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो बच्चों सी लेवल बढ़ जाएगा, समुद्र का स्तर बढ़ जाएगा, ठीक है। इंग्लिश वाले बच्चे लिखेंगे सी लेवल क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। अगर आप लोग सी लेवल का डाटा देखें तो लगातार पिछले कई वर्षों से समुद्र का जो स्तर होता है वो लगातार बढ़ता आ रहा है, जिससे जीवन को खतरा हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा बच्चों वर्षा के पैटर्न में बदलाव आएगा। आपको पता है हमारी एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर के कारण ही समय-समय पर वर्षा आती है। अभी पिछले कई सालों के अंदर आपने देखा होगा, पिछले पाँच छह दस सालों के अंदर आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे यहाँ पर जो वर्षा का पैटर्न है, मानसून का पैटर्न है, उसमें पूरी तरह से मिसबैलेंस हो चुका है। जिस समय वर्षा आनी चाहिए उस समय वर्षा आती नहीं है, जिस समय वर्षा नहीं आनी चाहिए उस समय वर्षा आ जाती है। अब इसका फर्क, इसका इफेक्ट क्या पड़ रहा है बच्चों, इसका इफेक्ट सीधा-सीधा पड़ रहा है बच्चों, सबसे बड़ा जो इफेक्ट पड़ रहा है इसका एग्रीकल्चर के ऊपर पड़ रहा है, कृषि के ऊपर, खेतीबाड़ी के ऊपर इसका बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ रहा है सर। फसलों के अंदर बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है। और भारत देश के लिए तो स्पेशली बहुत बड़ा खतरा है, क्योंकि भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारत के अंदर पूरी, अ, पचास परसेंट आधी से भी ज्यादा आबादी जो है वो कृषि पर निर्भर करती है। तो भारत के तो ऊपर इस चीज का बड़ा तकड़ा इफेक्ट पड़ रहा है। अब होता क्या है भाई साहब, वर्षा के पैटर्न में बदलाव आने से कृषि में होगा, और कृषि में होगा तो ऑब्वियस सी बात है साहब अपनी अर्थव्यवस्था बिगड़ेगी, है ना। और उसके अलावा बच्चों जीवों पर भी तो इफेक्ट पड़ रहा है। अब जैसे आपको मतलब जिस समय वर्षा चाहिए नहीं उस समय वर्षा हो रही है, जिस समय वर्षा चाहिए उस समय वर्षा नहीं हो रही है, तो ये सारा मिसबैलेंस होने की वजह से जीवों के ऊपर भी तो इफेक्ट पड़ रहा है, है कि नहीं? बिल्कुल। उसके अलावा बच्चों बर्फों की चोटियाँ जो है वो लगातार पिघल रही है, है ना। अपने जो ग्लेशियर्स हैं, अपने जो ग्लेशियर है, हिमानी है, वो लगातार पिघल रहे हैं बच्चों। ग्लेशियर, बहुत सारे ग्लेशियर पिघल रहे हैं पिछले कई वर्षों से लगातार। अब धीरे धीरे क्या होगा, अब जब सारे ग्लेशियर पिघल जाएँगे तो क्या होगा? अब कहो सर इतने सालों में ही नहीं हुए तो अब क्या हो गए, लेकिन हमारे लिए चलो नहीं होगा, हमारी जनरेशन के लिए नहीं होगा, लेकिन आने वाली जनरेशन के लिए तो खतरा है। सर आने वाले का किसने देखा है, हैं? हम खुद के मजे जिए नहीं भाई, पीछे वाले लोग अगर ऐसी बातें सोच लेते तो आज हमारे लिए संकट पैदा हो जाता है कि नहीं। तो ग्लेशियर और बर्फ की जो चोटियाँ हैं वो लगातार क्या हो रही है बच्चों, मेल्ट हो रही है, पिघल रही है, ठीक है। इसके अलावा बच्चों देखो बीमारियों के अंदर फैलाव, भाई साहब अगर टेम्परेचर बढ़ेगा, <clears throat> टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा, कुछ जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है, आप लोगों को एक बात बताऊं, आप बीमारी फैलाने वाले जितने भी माइक्रोब्स होते हैं ना, जितने भी प्यारे बच्चों बीमारी फैलाने वाले जितने भी माइक्रोब्स होते हैं, यानी कि सूक्ष्म जीव, इसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोलते हैं वैसे, है ना, जितने भी माइक्रोब्स होते हैं सूक्ष्म जीव जो बीमारी फैलाते हैं बच्चों, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है ना, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है इनकी रिप्रोडक्शन रेट बढ़ जाती है, इनमें नए नए वेरिएशन आने लग जाते हैं। और आप देख भी रहे हैं साहब, जैसे जैसे वैश्विक तापन बढ़ रहा है, जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, वैसे वैसे बहुत सारी नई नई बीमारियां इंट्रोड्यूस हो रही है धरती के ऊपर, है ना। अब आप लोग इस बात को नहीं समझ पाओगे तो कौन नहीं समझ पाएगा, तो कोई भी नहीं। इस समय, इस समय भाई साहब इतनी भयंकर भयंकर बीमारियां चल रही है पूरे देश के अंदर और पता ही नहीं है। इस समय ऐसा हाल है कि पता नहीं कब कौन सी नया एक वेरिएंट, नया कोई वायरस, नया कोई बैक्टीरिया, नया कुछ भी एक जीव, है ना, आकर के बीमारी फैलाने का काम कर सकता है। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है मेरे भाई, लगातार बीमारियों का फैलाव बढ़ रहा है, जो कि एक जनमानस के लिए पूरा हानि का कारण है। तो इसीलिए प्यारे बच्चों, जहां तक ग्लोबल, अ, ग्रीन हाउस इफेक्ट हमारे लिए फायदेमंद है, वहीं इसका जरूरत से ज्यादा बढ़ जाना हमारे लिए नुकसानदायक भी है। तो हमें इसके लिए क्या-क्या करना चाहिए? तो प्यारे बच्चों इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, क्या कर सकते हैं हम लोग? तो हम लोग ये करें कि हम लोग जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है इसके लिए प्यारे बच्चों क्या करना चाहिए हमें, तो इसके लिए बच्चों हमें जितने भी ग्रीन हाउस इफेक्ट है इनका कम से कम क्या करना चाहिए, उत्पादन करना चाहिए। और सबसे ज्यादा जो रिस्पॉन्सिबल है प्यारे बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन डाइऑक्साइड का हमें कम से कम उत्पादन करना चाहिए। खैर सर अब उत्पादन को तो हम नहीं रोक सकते, उत्पादन को तो हम कैसे रोक सकते हैं साहब, उत्पादन तो होगा, प्रोडक्शन तो होगा, क्योंकि सर हमारी जरूरतें इतनी सारी है, इंडस्ट्रीज इतनी सारी है, है ना, तो बहुत सारी दूसरी चीजें इफेक्ट हो जाएगी फिर अगर उत्पादन ना करें। तो सर अगर उत्पादन आप कर रहे हैं, ठीक है, और आप जरूरत से ज्यादा उत्पादन कर रहे हैं, चलो मान लिया आपकी बात, ठीक है, लेकिन आप लोग एक काम तो कर सकते हैं, आप लोग फॉरेस्टेशन तो कर सकते हैं, है ना, पौधारोपण तो कर सकते हैं। तो सर इसके लिए अच्छा, सबसे अच्छा जो साधन है वो है पौधारोपण। तो आप ज्यादा से ज्यादा पेड़ पौधे लगाएं, ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाएं, जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से पेड़ पौधे क्या करेंगे, इसको अब्जॉर्ब कर लेंगे। आपको पता है कुछ समय पहले तक कार्बन डाइऑक्साइड का जो अमाउंट था हमारे एनवायरनमेंट के अंदर 0.03% होता था। अब ये परसेंटेज बढ़ के देखो 0.03% कितना इतू सा परसेंट है और कितना बड़ा इफेक्ट कर रहा है। और अब ये बढ़ करके प्यारे बच्चों 0.04% हो गए। और बहुत जल्दी अगर ऐसे ही डिफोरेस्टेशन चलता रहा तो एक समय ऐसा आएगा ये 5 भी पहुंच सकता है। और एक एक देखो बच्चों 3% था ये 0.03% और इतना सारा काम कर रहा था। अगर यही बच्चों बढ़ के, के 5 हो गया तो लगभग डबल हो जाएगा। सोच के देखो जितनी गर्मी हो रही थी ना उससे डबल गर्मी हो जाएगी। जितना रह पाओगे? नहीं रह पाएंगे सर। तो हो सकता है इन गैसेस का, जिस तरह सीएफसी को तो बैन ही कर दिया गया है, ठीक है, एचसीएफसी का भी कम प्रोडक्शन करना चाहिए, एचएफसी का भी कम। अब ओजोन का तो सर प्रोडक्शन थोड़ी ये तो अलग, लेकिन ये रिस्पॉन्सिबल कम होती है। सबसे ज्यादा मेन जो रीजन है ना बच्चों वो ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए अपना है CO2, आई होप कि आपको ग्रीन हाउस इफेक्ट समझ में आया होगा, हरित गृह प्रभाव समझ में आया होगा। मैंने हर एस्पेक्ट्स के ऊपर बात की। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट मनदीप गोदारा ऑफिशियल पर जा सकते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।